हे नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो साथियों, आज हम बात करेंगे CG GDS के रिजल्ट के बारे में कि इस रिजल्ट की क्या न्यूज़ है, कब तक यह रिजल्ट आएगा, एक्सपेक्टेड डेट कब तक बताई जा रही है, आयोग से बात होने पर आयोग द्वारा क्या हमें जानकारी प्रदान की जा रही है, और साथ ही जानेंगे कि official cut off, expected cut off कितना जा सकता है। तो वीडियो को अंत तक देखिए, ये सब जानकारी हम इस वीडियो पर प्रदान करेंगे। तो अगर हम देखें CG GDS के बारे में, तो जो आपका छत्तीसगढ़ पोस्टल सर्कल साइकिल थ्री के लिए आपकी ये वैकेंसी आई थी, ग्रामीण डाक सेवक साइकिल थ्री, जिसमें आपका बीपीएम, एबीपीएम और डाक सेवक वैकेंसी थी, जॉब प्रोफाइल जो थी आपकी, और साथ ही टोटल वैकेंसी आपकी कितनी थी, ग्यारह सौ सैंतीस। और जो आपका सिलेक्शन प्रोसेस था वो किस हिसाब से होगा, मेरिट लिस्ट के हिसाब से, ना कि एग्ज़ाम बेस पे। ये किस बेस पे होगा, मेरिट लिस्ट आपकी ऑटोमेटिक जनरेट की जाएगी और उसी से आपका सिलेक्शन प्रोसेस आगे बढ़ेगा। अब रिजल्ट डेट की बात करें तो अब आपका रिजल्ट डेट क्या बताया जा रहा है, सितंबर 2021। मैंने ऑफिशियल टोल फ्री नंबर पे भी बात की, उनका कोई स्पष्ट आंसर नहीं था, पर उन्होंने ये ज़रूर कहा कि अब हम रिजल्ट पे देरी नहीं करेंगे, हम जल्द से जल्द रिजल्ट रिलीज करने की कोशिश कर रहे हैं। मेरे द्वारा क्वेश्चन भी पूछा गया कि सर फिर भी एक एक्चुअली डेट बता दीजिए कि पर्टिकुलर डेट हो या कोई एरिया हो डेट का, कि इस एरिया से जैसे 15 से 20 सितंबर किस डेट पर आप रिलीज करेंगे। तो उनका बस ये कहना था कि सितंबर पर रिलीज़ हो सकता है। और ये भी अगर आप आर्टिकल देखते हैं तो आर्टिकल, बहुत सारे आर्टिकल हैं जिनमें ये भी बताया जा रहा है कि छत्तीसगढ़, ये जैसे आप पढ़ सकते पोस्ट ऑफिस विभाग ग्यारह सौ सैंतीस वैकेंसी gds भर्ती का परिणाम सितंबर 2021 में घोषित होने की संभावना है। तो आप अगर देखेंगे तो ये दो महीने से चलता आ रहा है कि आपका जुलाई में आएगा, अगस्त में आएगा, सितंबर अब की बात आ गई। बहुत रेयर था कि ये तो पहले भी मैंने वीडियो पे बताया कि अगस्त मुश्किल पड़ेगा। मैंने जो लास्ट वीडियो डाला था CG GDS के रिजल्ट के बारे में कि थोड़ा मुश्किल है कि आपका अगस्त में रिजल्ट रिलीज किया जाए। अब यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि दिल्ली gds के पहले ही रिलीज कर सकते हैं आपका किसका, छत्तीसगढ़ gds के रिजल्ट को दिल्ली gds के पहले ही रिजल्ट कर सकते हैं। तो आप ये अंदाज मानिए कि सितंबर के लास्ट में, लास्ट सितंबर पे ही आप उम्मीद लगाइए कि आपका जो छत्तीसगढ़ gds का ग्राम डाक सेवक का रिजल्ट रिलीज किया जाएगा। लास्ट सितंबर, कब? लास्ट सितंबर। मेरे पास बहुत ज़्यादा क्वेरीज आ रही हैं बच्चों की, सर CG GDS का कब आएगा, मेरे इतने परसेंटेज है, होगा कि नहीं होगा। यहाँ तक कि कई बच्चों ने कॉल भी किया है कि सर कब तक आ रहा है रिजल्ट, हम बहुत ज़्यादा वेट कर रहे हैं, इतनी देरी क्यों हो रही है रिजल्ट आने में। तो देखिए, देरी इसलिए आयोग का सिर्फ एक ही है कि आ, आ, कोरोना के कारण कुछ देरी हुई है और कुछ देखिए अब क्या है, इंडियन पोस्ट ऑफिस अब ऊपर से ये केंद्र की वैकेंसी होती है, अब छत्तीसगढ़ के ऊपर दबाव बनाना चालू किया है कि आप रिजल्ट में देरी क्यों कर रहे हैं, रिजल्ट जल्दी रिलीज करिए। तो सितंबर में आने की फुल संभावना है। अब बाकी डिपेंड करता है छत्तीसगढ़ पोस्ट ऑफिस पे ये कब रिलीज करते हैं। तो उम्मीद लगा के रखिए कि लास्ट सितंबर पे आपका रिजल्ट रिलीज हो जाएगा। अब अगर हम बात करें एक्सपेक्टेड कट ऑफ की, जो जा सकता है आपका पीडब्ल्यूडी का सड़सठ से इकहत्तर, आप इसे कहाँ तक मान के चलिए, आप पचहत्तर तक मान के चलिए कि इसका कट ऑफ जाएगा। और किसका, पीडब्ल्यूडी का जो आपका कट ऑफ है वो सड़सठ से पचहत्तर जाएगा। और एसटी का कट ऑफ कितना जाएगा, छिहत्तर से बयासी। एससी का कितना जा सकता है, पचहत्तर से अस्सी। और ओबीसी का कितना जाएगा, अठहत्तर से बयासी। ये गड़बड़ है आपका ओबीसी का, आप लोग कम से कम 84 टू 90 का अनुमान लगा के चलिए। अगर आप 84 के नीचे हैं तो थोड़ा संभावनाएं कम है आपके सिलेक्शन की। 84 टू 90 आपका जो ओबीसी के बच्चे हैं उनका सिलेक्शन हो सकता है। अगर हम अनरिजर्व की बात करें और ईडब्ल्यूएस की बात करें तो उनमें कोई ज़्यादा अंक का फर्क नहीं होता। तो अगर हम जनरल की बात करें तो 90 के एबव जाएगा, नब्बे से छियानवे संतानवे, या अगर हम बात करें तो बानवे से आप छियानवे के बीच का मानिए कि जनरल का क्या जाएगा कट ऑफ, इससे कम जाने की उम्मीद नहीं है। और आप अगर ईडब्ल्यूएस की बात करें तो नब्बे बानवे उसका भी परसेंटेज का कट ऑफ जाएगा। ईडब्ल्यूएस और अनरिजर्व में कोई ज़्यादा अंतर नहीं होता है। तो आप वो लगा के रखिए उम्मीद कि सितंबर पे रिजल्ट रिलीज हो जाए। अगर मुझे कोई और जानकारी प्राप्त होती है तो मैं तुरंत आपको यहाँ पे अपडेट कर दूंगा। आप कमेंट के माध्यम से आपकी जो भी क्वेरीज हैं, अभी डाउट है, जैसे यूपी gds में आप फॉर्म फिलअप कर रहे हैं उसमें कोई डाउट होता है तो कमेंट के माध्यम से पूछें, हम आपकी समस्त क्वेरी को सॉल्व करेंगे। और हमसे जितना ज़्यादा हो सकता है आपके तक जानकारी पहुँचाना हम कोशिश कर रहे हैं। और हमारे साथ जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और दोस्तों के साथ शेयर करिए। धन्यवाद।